सूपरस्टा सलमान खान की हाल्या रिलीस फिल्म किसी का भाई किसी की जान बॉक्स ओफिस पर आवरिज कमाई कर रही है इस फिल्म को लोगों से वैसा रिस्पॉंस नहीं मिला जैसे की उमीद की जारी थी Tiger Wars पठान से पहले सलमान कम से कम दो फिल्मों में काम करेंगे यह फिल्म कौन सी होगी इसको लेकर बातचीत जारी है करन जोहर के production की एक action film पर discussion चल रहा है सूरज परजातिया के साथ भी एक फिल्म को लेकर चर्चा हो रही है मैतरी मूवी मेकर से भी सलमान को एक फिल्म ओफर होने की बात की जारी है इस सब के बीच एक चौथा प्रोजेक्ट जो है वो खबरों में आ गया है साजिट नाडियाडवाला की किक टू रिपोर्ट में दावा की अजवारा था कि सलमान खान की अगली फिल्म किक टू में आसिम रियाज को बॉलिवुड में लॉंच किया जाएगा लेकिन साजिट नाडियाडवाला ने एक ऐसा ट्वीट कर दिया जिससे बहुत लोगों के दिल तूट सकते हैं सूत्रों के हवाले से एक खबर छपी जिसमें बताया गया किक टू में आसिम को एक एहम रोल ओफर किया गया जिसके बारे में जल्द ही घोश ना की जाएगी इस रिपोर्ट में ये भी बताया गया किक टू दोहजार चौबिस में रिलीस होगी अब इस पर प्रोड़क्शन हाउस ने रियाक्शन दिया है प्रोड़क्शन कंपनी नाडिया द्वाला ग्रांट सर्ण ने ओफिशल ट्विटर हैंडल पर ट्वीट किया और एक न्यूस शेयर की जिसमें लिखा है कि आसिम रियाज किक टू का हिस्सा है प्रोड़क्शन हाउस ने ट्वीट पर रिप्लाई करते हुए लिखा हम किक टू की स्क्रिट पर काम कर रहे हैं और ये न्यूस सच नहीं है आसिम रियाज के किक टू से बॉलिवूड में डेब्यो करने की अव्वा तब शुरू हुई जब ऐसे एक मीडिया संस्थान की रिपोर्ट में सलमान खान स्टार इस फिल्म के साथ आसिम रियाज के लॉंच की पुष्टी की गई थी कतित तौर पर उन्हें फिल्म में एक महत्वपून भूमिका निभाने का ओफर दिया गया था इस रिबोर्ट में आसिम के करीबी एक सूत्र के हवाले से कहा गया था कि फिल्म 2024 में रिलीज होगी और फिल्म में आसिम की भूमिका के बारे में अधिकारिक घोशना जल्द की जाएगी दूसरी तरफ आसिम ने भी हाली में अपने इंस्टेग्राम स्टोरी पर खुद की एक सेलफी साजा की थी और उस कैप्शन में उन्होंने लिखा था नई शुरुवात उनके इस पोस्ट पर उनके प्रशंसकों ने उन्हें बढ़ाई थी आपको बता दे कि 2014 में सल्मान ने किक नाम की फिल्म में काम किया था पिच्चर ब्लॉकबस्टर रही तबी से इसके स्वीक्ल बनने की त्यारी शुरू हो गई 2020 में जैकलीन फ्रनांडेस के बर्दे पर साजिक नाडियाडवाला ने सोशल मीडिया पर बताया कि उन्होंने किक टू की स्क्रिप्ट को लॉक कर दिया है ये एक तरह से अनौपचारिक एनाउंस्मेंट थी उसके बाद पैंडेमिक आ गया और फिल्म ठंडे बस्ते में चली गई अब उसकी दुबारा चर्चा फिर से छड़ गई है फिलाल किसी का भाई किसी की जान से सल्मान खान ने पठान में कैमियो किया था चर्चा है कि अब सल्मान खान की टाइगर थ्री में शारु खान भी कैमियो करते हुए दिखाई देंगे